आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमारे पास एक पैराग्राफ टाइप का सवाल दिया हुआ है और हमें इस पैराग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चंस को आंसर करना है, ठीक है। तो पैराग्राफ पढ़ते क्या दिया हुआ है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि qualitative analysis of organic compound is performed by Lassaigne's test by fusion with metallic sodium. Metallic sodium के साथ में फ्यूज करा के हम organic compound का क्वालिटेटिव एनालिसिस करते हैं और इस टेस्ट को हम Lassaigne's test बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, तो इसमें कोवेलेंट कंपाउंड जो होते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं ionic compounds में, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा एलिमेंट होते हैं जैसे कि नाइट्रोजन, सल्फर, फास्फोरस और हेलोजन, इनको हम डिटेक्ट करते हैं बाय यूजुअल टेस्ट से, ठीक है। तो हमारे पास जो पहला सवाल दिया हुआ है वो क्या है, तो फर्स्ट सवाल में हमसे पूछा गया है कि the Lassaigne's extract is boiled with dilute H N O three before testing for halogen because, मतलब कि हम जो लेसेग्ने एक्सट्रैक्ट होता है उसको हेलोजन के टेस्टिंग करने से पहले डाइल्यूट एच एन ओ थ्री के साथ में बॉयल क्यों करते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो organic compound है उसमें नाइट्रोजन या सल्फर जो है वो भी प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। तो लेसेग्ने एक्सट्रैक्ट में जो, जो लेसेग्ने एक्सट्रैक्ट होता है उसको हम कॉन्क एच एन ओ थ्री के साथ में इसलिए बॉयल करते हैं ताकि जो हमारा नाइट्रोजन और सल्फर जो है वो क्या हो जाए, वो डिकम्पोज हो जाए, ठीक है। और डिकम्पोज होके वो क्या बनाता है, तो वो डिकम्पोज कर देता है एन ए सी एन और एन ए टू एस के फॉर्म में, ठीक है। तो सोडियम मेटल जो है वो एन ए सी एन और एन ए टू एस के फॉर्म में डिकम्पोज हो जाता है, ठीक है। नहीं तो अगर ये डिकम्पोज नहीं करेंगे तो जो आ, हमारा सिल्वर नाइट्रेट का जो टेस्ट होगा हेलोजन का, उसमें क्या होगा कि ये जो मॉलिक्यूल है मतलब नाइट्रोजन सल्फर जो है वो क्या करेंगे, वो उसमें इंटरफेयर करने लग जाता है, तो हमें पता नहीं चलेगा कि वहाँ पर हेलोजन ग्रुप थे या नहीं थे, क्योंकि ये जो है ये ए, सिल्वर के साथ में रिएक्ट करके ए जी सी एन या फिर ए जी टू एस बना लेते हैं, और ये भी जो है ये भी क्या दे देंगे, ये वाइट प्रेसिपिटेट देने लग जाते हैं, ठीक है। तो वाइट प्रेसिपिटेट देने लग जाएंगे तो हमें पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे ए जी सी एल था या नहीं था, ठीक है, क्योंकि ये N और S जो है वो क्या कर जाएंगे, रिएक्ट कर जाएंगे सिल्वर नाइट्रेट से। तो इस कारण से हम क्या करते हैं कि इसको बॉयल कर देते हैं ताकि एन ए सी एन और एन ए टू एस के फॉर्म में ये डिकम्पोज हो जाए, ठीक है। तो हम देख सकते हैं हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो हमारा सी ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट होगा, क्योंकि N A C N and N two S are decompose by H N O three, ये हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है। आगे हमारे से क्या पूछा गया है कि black precipitate in the detection of sulphur with lead acetate and acetic acid is due to the formation of, मतलब जो ब्लैक प्रेसिपिटेट बनता है जब हम डिटेक्शन ऑफ सल्फर कर रहे होते हैं तो वहाँ पे रिएक्शन कराते हैं हम लीड एसीटेट और एसिटिक एसिड का, तो जो ब्लैक प्रेसिपिटेट बनता है वो क्यों बनता है, मतलब वहाँ पे क्या बना होगा, किस कंपाउंड की फॉर्मेशन हुई होगी ताकि वो ब्लैक प्रेसिपिटेट बनता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब हम लेसेग्ने एक्सट्रैक्ट को एसिडिफाई करते हैं एसिटिक एसिड से और फिर उसको हम लीड एसीटेट के साथ में रिएक्ट कराते हैं तो हमारे पास जो ब्लैक प्रेसिपिटेट बनता है वो लीड सल्फाइड होता है, ठीक है। लीड सल्फाइड होता है और वो किस तरीके से बनता है, तो P B two plus S two minus के साथ में रिएक्ट कर जाता है और पी बी एस बना लेता है। ये हमारा लीड सल्फाइड का फॉर्मेशन होता है, हो जाता है। और यही क्या देता है, ये ब्लैक प्रेसिपिटेट दे देता है, ठीक है। तो हमारा देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो हमारा बी ऑप्शन जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। आगे देखते हैं हमसे क्या पूछा गया है। तो हमारे पास अगला क्वेश्चन जो है उसमें पूछा गया है कि blood red colour in the detection of both nitrogen and sulphur in Lassaigne's extract is due to the formation of. तो ब्लड रेड कलर क्यों बनता है जब हम नाइट्रोजन और सल्फर का डिटेक्शन कर रहे हैं? तो हमें, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब नाइट्रोजन और सल्फर एक साथ में प्रेजेंट होते हैं तो वहाँ पर जो कलर आता है वो ब्लड रेड कलर आ जाता है। और ब्लड रेड कलर क्यों आता है? क्योंकि वहाँ पर जो हमारा थायोसाइनेट आयन है, जैसे मैं बताना चाहूँगा कि सोडियम के साथ में हमारे पास क्या होता है, नाइट्रोजन भी होता है, सल्फर भी होता है और कार्बन भी होता है। तो ये मिल के क्या बना देते हैं, ये सोडियम थायोसाइनाइट बना देते हैं, N A C N S बना देते हैं, ठीक है। और ये किस प्रकार से रहता है, N A plus C N minus के फॉर्म में होगा। तो ये जो हमारा C N minus thiocyanate ion जो है, थायोसाइनाइट आयन जो होता है वो क्या कर जाता है, वो फिर एफ ई के साथ में, आयरन के साथ में रिएक्ट हो जाता है, ठीक है। और रिएक्ट करके वो क्या बनाता है, तो वो रिएक्ट करके जो बनाता है वो कौन सा स्ट्रक्चर बनता है, तो हम देख सकते हैं जो भी ये रिएक्ट हो जाएंगे तो ये हमारे पास F E C N S whole thrice बना लेते हैं, ठीक है। और ये क्या है, फेरिक थायोसाइनाइट हमारे पास बनता है और यही ब्लड रेड कलर देता है, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कौन सा हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा, तो F E C N S three यानी कि बी ऑप्शन जो होगा वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है। अब अगला सवाल देखते हैं उसमें क्या पूछा गया है, ठीक है। तो हमसे कहा जा रहा है कि yellow precipitate in the detection of phosphorus when an organic compound is heated with N A two O two, मतलब कि जब, जब हम डिटेक्शन ऑफ फास्फोरस कर रहे हैं तो वहाँ पर हमारा जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसको हम हीट करते हैं सोडियम परऑक्साइड के साथ में और फिर बॉयल करते हैं उसको कॉन्क एच एन ओ थ्री के साथ में, followed by addition of ammonium molybdate, मतलब उसके बाद फिर हम उसमें अमोनियम मोलिब्डेट मिलाते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, ठीक है। तो येलो प्रेसिपिटेट फॉर्म हो जाएगा, लेकिन वो येलो प्रेसिपिटेट आता किसकी वजह से, ये हमें बताना है, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारे पास डिटेक्शन ऑफ फास्फोरस के लिए जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसमें हम इस तरह का चीज़ होता है, N A three P O four जो है वो हम three H N O three के साथ में रिएक्ट कराते हैं तो ये हमारे पास H three P O four और three N A N O three बनता है, ठीक है। तो ये हमारे पास फास्फोरस है, इसमें हम देख सकते हैं, ठीक है। और फिर क्या होता है कि ये जो H three P O four है ये क्या हो जाता है, ये अमोनियम मोलिब्डेट के साथ में इसको हम रिएक्ट कराते हैं। यही बोला गया है कि एक ऑर्गेनिक कंपाउंड को हीट कर रहे हैं सोडियम परऑक्साइड के साथ में और फिर सोडियम पर उसको फिर बॉईल करते हैं कॉन्क एच एन ओ थ्री के साथ में, ठीक है। तो हमने कॉन्क एच एन ओ थ्री के साथ में इसको बॉईल किया तो ये हमारे पास H three P O four plus three N O three आ गया, ठीक है। अब इसमें हम अमोनियम मोलिब्डेट मिलाएंगे तो अमोनियम मोलिब्डेट क्या होता है, वो होता है twelve N H four whole twice M O O four, ये हमारे पास अमोनियम मोलिब्डेट होता है और इसको twenty one mole of H N O three के साथ में अगेन हम क्या करते हैं, रिएक्ट कराते हैं। तो हम जब रिएक्ट कराते हैं तो हमारे पास जो बनता है वो क्या बनता है, वो बनता है N H four whole thrice P O four dot twelve M O O three plus हमारे पास twenty one N H four N O three का रिलीज़ होता है और ट्वेल्व एच टू ओ का रिलीज़ होता है। तो ये जो हमारे पास बना है, ये क्या देता है? यही येलो प्रेसिपिटेट देता है। तो हम देख सकते हैं हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो हमारा N H three sorry N H four three dot P O four dot twelve M O O three ये हमारा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, नाइन का ए ठीक है, ये हमारा आंसर है। अगले सवाल में हमसे क्या पूछा गया है कि Ballestin test is given by, जो बेलेस्टिन टेस्ट होता है वो कौन से कंपाउंड जो है वो देते हैं। तो मैं बताना चाहूँगा कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उसको अगर हम हीट करते हैं क्लीन कॉपर वायर में इन अ बंसन फ्लेम, तो वहाँ पर हमारे पास ग्रीन या ब्लू कलर का फॉर्मेशन होता है। और वो फॉर्मेशन क्यों होता है? वो फॉर्मेशन होता है due to formation of volatile copper halide. जो कॉपर हैलाइड होते हैं उनके फॉर्मेशन के कारण जो है यहाँ पर हमारे पास ब्लू या ग्रीन कलर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि अगर हमारे पास ब्लू या ग्रीन कलर हो रहा होगा तो उसमें क्या होगा, कॉपर हैलाइड का फॉर्मेशन हुआ होगा, ठीक है। कॉपर हैलाइड बना है यानी कि वहाँ पे हैलोजेंस था, ठीक है। तो इससे हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि हमारे पास हैलोजन होता है। तो बेलेस्टीन टेस्ट के लिए वो किस कौन शो करता है, तो हैलोजेंस शो करते हैं, ठीक है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो टेस्ट है ये और कौन से क, मतलब कंपाउंड शो करते हैं, तो वो यूरिया, थायो यूरिया, ये दोनों जो है ये हमारा बेलेस्टीन टेस्ट शो करते हैं, ठीक है। इसका मतलब कि ये तीनों जो होंगे वो बेलेस्टीन टेस्ट शो करेंगे, यानी हमारा ऑप्शन कौन सा होगा, तो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ये हमारा आंसर है और नाइन का ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट के लिए ये है और सेवन के लिए ये है और सिक्स के लिए ये है। ये हमारे इस क्वेश्चन के आंसर्स हैं, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।